नमस्कार, इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा डोपामिन और schizophrenia के बारे में। यह वीडियो एक सीरीज़ का हिस्सा है जिसमें मैं आपसे मेंटल इलनेस और उनके संबंध में जानकारी शेयर करूंगा ताकि आपको इन्हें जानने में मदद मिले और इनके संबंध में आप बेहतर निर्णय ले पाएँ। यह जानकारी मानसिक बीमारियों के लक्षण, कारण और उनके उपचार के संबंध में होगी। इन वीडियोस को बनाने का प्रयोजन केवल आपको सही और बेहतर जानकारी देने का है जो आपके संदेह और उलझन को दूर करने में आपकी सहयोगी हों। यह वीडियो उन लोगों के लिए उपयोगी होगी जो या तो मानसिक बीमारी से पीड़ित हैं या उनके लिए जिनका परिवार का कोई सदस्य, मित्र या रिश्तेदार इस तरह की बीमारी से ग्रस्त है। यह जानकारी पूरी तरह से हिंदी में है ताकि हिंदी बोलने और जानने वालों को समझने में आसानी हो। तो आइए आगे बढ़ते हैं। डोपामिन एक न्यूरोट्रांसमीटर है जो मस्तिष्क में एक कोशिका से दूसरी कोशिका तक क्रिया का संचालन करता है। इसके पर्याप्त मात्रा में पैदा होने से मस्तिष्क बहुत से कार्य कर पाता है जो हमारे व्यवहार और सोच को नियंत्रण में रखने के लिए ज़रूरी हैं। इसकी भूमिका हमारे मन और व्यवहार के बहुत से पहलुओं में देखी जाती है, जैसे कि इच्छा शक्ति, उत्तेजना, मोटर फंक्शंस मतलब हमारे शरीर के जो अंग हैं उनके हिलने डुलने चलने और उससे संबंधित फंक्शंस, एग्जीक्यूटिव फंक्शंस मतलब जो किसी कार्य को पूरा करने के लिए ज़रूरी होते हैं, जैसे प्लान करना, डिसीज़न लेना, कोई निर्णय लेना या उसके बारे में रीज़न करना, इस प्रकार के फंक्शंस। रिवॉर्ड और रीइंफोर्समेंट। रिवॉर्ड मतलब कोई ऐसा लक्ष्य जो हम हासिल करना चाहते हैं, जो हमें लाभ मिलेगा इस कार्य को पूरा करने से, वह। और रीइंफोर्समेंट मतलब जब किसी कार्य को पूरा करने से बार-बार हमें लाभ का अनुभव होगा तो हम उस कार्य को बार-बार करेंगे, तो यह होती है रीइंफोर्समेंट। तो हम उस कार्य को या उस व्यवहार को बार-बार करते जाएंगे जिससे कि हमें वह लाभ बार-बार मिलता रहे। तो इस प्रकार के कुछ फंक्शंस में डोपामिन का महत्व और उसकी भूमिका देखी जाती है। कुछ शरीर के अन्य कार्य जैसे यौन अथवा लैंगिक प्रोलैक्टिन जो कि स्तन में दूध बनाने में सहयोग देता है, इनमें भी डोपामिन का काम काफ़ी महत्वपूर्ण होता है।
सामान्य स्तर पे तो यह हमें स्वस्थ रखने का काम करता है, पर यदि इसके स्तर में कोई बदलाव आ जाए किन्हीं भी कारणों की वजह से, तो मन एवं शरीर में भी बदलाव आ जाते हैं। इसके ज़्यादा स्राव होने से डिल्यूजन्स और हेलुसिनेशंस हो सकते हैं, जो कि पॉजिटिव सिम्टम्स कहे जाते हैं schizophrenia के। और इसका स्राव कम होने से नेगेटिव सिम्टम्स हो सकते हैं, जैसे कि अंग्रेजी में कहते हैं एसोशियलिटी, मतलब सामाजिकता में कमी, सामाजिक व्यवहार में कमी, इच्छा शक्ति में कमी जिसको एवोल्यूशन कहते हैं, आनंद का अनुभव ना होना एनहेडोनिया, भाषा और बोली में कमी का आना एलोजिया, और चेहरे पे भाव का उत्पन्न ना होना मतलब फ्लैटनिंग ऑफ एफेक्ट। इसी के साथ कम डोपामिन प्रोलैक्टिन के स्तर को भी बढ़ा देता है, जिससे कुछ यौन संबंधी समस्याएं हो सकती हैं, जैसे महिलाओं में दूध ज़्यादा बनना, एक वयस्क महिला में मासिक धर्म का ना होना, या कामोत्तेजना में कमी का आना, जो कि पुरुषों और स्त्री दोनों में देखा जा सकता है। और पुरुषों में गायनेकोमेस्टिया यानी कि स्तनों का आकार बढ़ जाने जैसे लक्षण भी आ जाते हैं। डोपामिन की कमी से पार्किंसन के लक्षण भी आते हैं, जैसे कि हाथों पैरों में जकड़न होना, शरीर की गतियों में धीमापन आना, शरीर के आसन मतलब पोस्चर और मुद्राएं, उसके मूवमेंट्स, एक्टिविटीज़ में बदलाव आना, ट्रेमर्स का आना जिसमें शरीर कांपता है बहुत या कोई शरीर का कोई अंग बहुत कांपता है। इन्हें एक्स्ट्रा पिरामिडल सिम्टम भी कहा जाता है, मतलब EPS, extra pyramidal symptom. आइए थोड़ा और विस्तार में जानते हैं कि मस्तिष्क के किन हिस्सों में डोपामिन का संचार होता है और यह किस तरह सिम्टम्स का कारण बनता है। मुख्य तौर पर डोपामिन का संचार दिमाग में चार प्रकार से होता है, या यह कहें कि इसके चार रास्ते हैं दिमाग में प्रवाह करने के। वे हैं मीजोलिम्बिक, मीजोकॉर्टिकल, नाइग्रोस्ट्रिएटल और ट्यूब्रो इन्फंडिबुलर। मीजोलिम्बिक वाले हिस्से में ज़्यादा डोपामिन से पॉजिटिव सिम्टम्स होते हैं। मीजोकॉर्टिकल हिस्से में डोपामिन के कम मात्रा में होने से नेगेटिव सिम्टम्स होते हैं। नाइग्रोस्ट्रिएटल हिस्से में कमी आने से ईपीएस यानी एक्स्ट्रा पिरामिडल सिम्टम हो जाते हैं, जैसे कि पार्किंसन के लक्षण। और ट्यूब्रो इन्फंडिबुलर हिस्से में डोपामिन कम होने से प्रोलैक्टिन का स्तर बढ़ जाता है, जिससे गैलेक्टोरिया मतलब प्रोलैक्टिन का ज़्यादा आना, जैसे बताया कि स्तनों में दूध, निप्पल से दूध का निकलना, स्राव होना, एमेनोरिया जिसमें मासिक धर्म नहीं होता उसे एमेनोरिया कहते हैं महिलाओं में।
पुरुषों में इम्पोटेंसी हो जाती है और गायनेकोमेस्टिया भी हो सकता है, जिसमें पुरुषों में स्तन बढ़ जाते हैं या सेक्सुअल डिसफंक्शन होने का खतरा रहता है। अब यह देखें कि जब डिल्यूजन या हेलुसिनेशन होता है तो डोपामिन के बढ़े हुए स्तर को कम करने के लिए एंटीसाइकोटिक दवाएं दी जाती हैं, जो इन्हीं हिस्सों में प्रभाव डालती हैं। पर अक्सर ऐसा होता है कि डोपामिन के स्तर में ज़्यादा कमी आ जाने के कारण पॉजिटिव सिम्टम तो कम होते ही हैं, पर दूसरे सिम्टम जो अभी बताए गए वे बढ़ जाते हैं, जैसे नेगेटिव सिम्टम, ईपीएस, पार्किंसन के लक्षण या कामोत्तेजना में कमी या कुछ और दूसरे यौन बीमारियों के लक्षण। तो हम ये कह सकते हैं कि डोपामिन का काम शरीर और मन के कार्य करने की गति को नियंत्रित करना है। ज़्यादा डोपामिन मतलब ज़्यादा गति, जैसे डिल्यूजन और हेलुसिनेशन, मतलब इसमें मन बहुत उत्तेजित रहता है, बहुत ज़्यादा काम करता है। और डोपामिन के कम होने का मतलब है गति का धीमा होना, जैसे नेगेटिव सिम्टम्स या पार्किंसन के लक्षण। सभी हिस्सों में जहां भी डोपामिन का संचार होता है उनमें से दो हिस्से सबसे अधिक महत्वपूर्ण हैं, मीजोकॉर्टिकल और मीजोलिम्बिक, क्योंकि इन्हीं में डोपामिन के स्तर में बदलाव के कारण जो सबसे आम लक्षण है schizophrenia के वे देखने में आते हैं। बाकी के लक्षण अक्सर दवाओं के कारण आते हैं, मतलब कि साइड इफेक्ट्स के तौर पे। डोपामिन के एक खास पहलू पे मैं चाहूँगा कि आपका ध्यान दिलाऊं, जो कि इसका एक फंक्शन है। यह फंक्शन schizophrenia को समझने में आपको मदद करेगा और डोपामिन का महत्व भी आप समझ पाएंगे। वह है मोटिवेशन यानी कि इच्छा शक्ति, रीइंफोर्समेंट यानी कि किसी कार्य करने में आने वाली प्रबलता, उसका मजबूत होना, बार बार करना, और रिवॉर्ड सेंसिटिविटी यानी कि प्रतिफल मतलब फल प्राप्ति की संवेदनशीलता, मतलब किस प्रकार का फल मिलेगा, कितना मिलेगा, उसके प्रति संवेदनशील होना, उसके प्रति अलर्ट रहना। कोई भी कार्य हम तभी सफलतापूर्वक कर पाते हैं जब हम में पर्याप्त इच्छा शक्ति हो और अपने प्रयासों के फलस्वरूप कुछ लक्ष्य प्राप्त करने की लालसा हो, और यह दोनों की कल्पना हम अपने मन और विचारों में कर लेते हैं। जब हम में ये दोनों पर्याप्त स्तर तक होते हैं तो हम कार्य पूरा कर पाते हैं और उसके परिणामों का आनंद उठाते हैं। कुछ लोगों में यह लालसा काफ़ी अधिक होती है और वो कार्य प्रारंभ करके उसे पूरा करने में जुट जाते हैं, क्योंकि वे परिणामों का लाभ लेना चाहते हैं। वे हर समय ध्यान में रखते हैं कि इस कार्य को पूरा करने से उन्हें किस तरह से लाभ और सुकून की प्राप्ति होगी। यह बेकरारी और उत्तेजना उन्हें सफल बनाती है और वे निरंतर किसी न किसी कार्य को करने में जुटे रहते हैं। एक प्रकार से वे उन कार्यों के प्रति काफ़ी सजग और फुर्तीले रहते हैं जिनसे उन्हें सुख का अनुभव हो। अनुभव के आधार पर ऐसे कुछ कार्य वे हमेशा करते रहते हैं और निरंतर करते रहने से वे उसमें काफ़ी प्रभावशाली भी हो जाते हैं। एक प्रकार की लर्निंग हो जाती है, आदत बन जाती है। बार बार वह कार्य उन्हें अपनी तरफ आकर्षित करता है जिससे उन्हें आनंद की प्राप्ति की उम्मीद हो।
जैसे कि कोई खेल या कोई टीवी शो या कोई म्यूज़िक या कोई अपने काम धंधे से संबंधित कार्य जिसे पूरा करते ही संतोष का अनुभव हो। यह रोज़मर्रा के जीवन का कोई भी कार्य हो सकता है। ज़रूरी नहीं कि हमारा बिजनेस या हमारा जॉब हो, रिश्ते या अपने करीबी लोगों के बीच समय बिताना, ये कुछ भी हो सकता है। सामाजिक स्तर पे सामाजिक होने के प्रति जो हमारी इच्छा शक्ति होती है वह भी इसका हिस्सा होती है। डोपामिन इस पूरी प्रक्रिया का कारण होता है। डोपामिन मन को कार्य के प्रति उत्तेजित करता है, इच्छा शक्ति बढ़ाता है, लक्ष्य के प्रति लालसा जगाता है, उसकी तरफ बढ़ने के लिए या उसे पूरा करने के लिए अग्रसर रहने में सहायता करता है और उससे मिलने वाले सुख एवं आनंद के लिए निरंतर हमारे व्यवहारों को प्रबल करता है, जिससे हम उसे बार-बार करें। हम वे कार्य अधिक करते हैं जिनसे हमें सुख की प्राप्ति हो। डोपामिन इस व्यवहार को सीखने में मदद करता है। इस प्रबल व्यवहार से, रीइंफोर्स हुए हुए बिहेवियर से हम हमेशा स्वयं को सुख के नज़दीक महसूस करते हैं और सुख प्राप्त करना, आनंद प्राप्त करना कोई असंभव या इम्पॉसिबल लक्ष्य नहीं लगता। परंतु schizophrenia में जब मेसोकॉर्टिकल हिस्सों में डोपामिन में कमी आती है तो व्यक्ति नेगेटिव सिम्टम्स का अनुभव करता है, जिनमें इच्छा शक्ति की कमी, आनंद की कमी, सामाजिक व्यवहार का कम हो जाना, विचारों तथा भाषा में तालमेल ना होना या किसी और की बातें ना समझ पाना और भावों की अभिव्यक्ति में कमी का आना जैसे लक्षण हो जाते हैं। इसी कारण से schizophrenia में व्यक्ति बहुत नकारात्मक एवं अलग-थलग रहना शुरू कर देता है। उसके सभी नॉर्मल बर्तावों में, नॉर्मल बिहेवियर में कमी आ जाती है, उसकी गति, उसकी स्पीड धीमी पड़ जाती है। अब हम बात करेंगे डोपामिन के स्तर का मेसोलिम्बिक हिस्से में बढ़ जाने के बारे में। अधिक डोपामिन मन और व्यवहार को गति देता है। इसका मतलब हुआ ज्यादा इच्छा शक्ति और अधिक बोलने या अधिक उत्तेजित होने की अवस्था। जब व्यक्ति बहुत अधिक इच्छा शक्ति और उत्तेजना से भरा होगा तो वह बहुत बड़े लक्ष्य निर्धारित कर लेगा। इन लक्ष्यों को पूरा करना उसकी क्षमताओं और समय की सीमाओं से बाहर की बात होगी, परंतु उसका उत्तेजित मन चाहेगा कि वह जितना शीघ्र हो सके उतना ही शीघ्र उन लक्ष्यों को प्राप्त करे। तो वह उत्तेजित मन से कई सारी कल्पनाओं को जन्म देगा जो उसे इन लक्ष्यों को पूरा करने के लिए प्रेरित करें और अपने ही काल्पनिक मन विचारों में उसका पूरा होने का एहसास भी दे। यह व्यक्ति वास्तविक जगत में उत्तेजित नहीं हो पाएगा क्योंकि वहां कुछ भी प्रयत्न करने से उसे लाभ मिलता नहीं दिखाई देगा। उसकी क्षमताओं और प्रयत्नों से मिलने वाली उपलब्धियों में बहुत बड़ा अंतर होगा जिसे पूरा करना उसके लिए संभव नहीं दिखेगा, तो वह उन लक्ष्यों को नहीं साध पाएगा। वह इस वजह से काल्पनिक लक्ष्य और विचारों में उलझे रहना ज्यादा आसान समझेगा क्योंकि वहां उसे मन मुताबिक लक्ष्य की प्राप्ति मिल जाती है और डोपामिन का बढ़ा हुआ स्तर इस काल्पनिक सफलता को प्रबल भी बनाता है।
रीइंफोर्स करता है। उसी तरह जैसे कोई प्रयत्नशील व्यक्ति बाहरी और वास्तविक जगत में लक्ष्य को प्राप्त करने की क्षमता को बढ़ाता है, क्योंकि वहां उसकी संभावना अधिक होती है। लक्ष्य की मन में अत्यधिक कल्पना करना कई लोगों को आकर्षित नहीं करता, क्योंकि वे जानते हैं असल सुख तो वास्तविक दुनिया में लक्ष्य को हासिल करने में है। इसलिए अनुभवों के आधार पर वे केवल वास्तविक जगत में ही सोचते हैं और प्रयास भी इच्छा के अनुरूप फलदायी होते हैं। पर जब व्यक्ति कल्पना में ही लक्ष्य साध ले और उन्हें पूरा भी कर ले और किसी प्रकार के काल्पनिक अनुभवों में ही जीने लगे तो इसे डिल्यूजन कहा जाएगा। तो इस तरह डोपामिन का बढ़ा हुआ स्तर डिल्यूजन्स का कारण बनता है। अब मैं इस वीडियो को यहीं समाप्त करूंगा। उम्मीद है आपको यह जानकारी schizophrenia को समझने में सहायता देगी और आप डोपामिन के महत्व को समझ पाए होंगे। नमस्कार, धन्यवाद।